नमस्कार दोस्तों, Namaste KYP YouTube Channel में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि स्नातक पास छात्राओं को जो भी पचास हज़ार की स्कॉलरशिप मिलती है उसका फॉर्म भरने का डेट आया है कि नहीं। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में और पूरे डिटेल्स में आपको जानकारी देंगे कि 2019 में जो पास किए थे उनका भी फॉर्म भरने का डेट आया है कि नहीं, बाईस तेईस तक जो भी है पास उनका फॉर्म भरने का डेट अभी तक आया है कि नहीं, क्योंकि जो पहले भर लिए हैं उन तो भर लिए हैं, जो नहीं भरे हैं उनका छूटा हुआ है और उसका डेट कब तक आएगा और आएगा कि नहीं आएगा, आया है तो कब कैसे फॉर्म भराएगा। तो बने रहिए इस वीडियो में, चलते हैं वीडियो की अगली कड़ी में और पूरे डिटेल्स में आपको जानकारी देते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम आ गए हैं मेधा सॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट पे आने के लिए आपको किसी भी ब्राउजर में जाना होगा और वहाँ टाइप करना होगा Medha soft dot B I H dot N I C dot in. जैसे ही लेकर के सर्च करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने होम पेज आ जाएगा। और यहाँ आने के बाद सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपको बताएंगे 2019 वाला। तो जैसे आएंगे नीचे में तो लिखा रहेगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान, मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना 2019-20 के लिए आवेदन करें। तो इसके लिए आपको यहाँ जो फर्स्ट और सेकंड वाला लिंक दिया है इसमें से किसी एक पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपके सामने इसका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ आपको महत्वपूर्ण सूचना देगा कि पोर्ट जो यहाँ पोर्टल जो है आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 अगस्त 2023 तक है, यानी 15 अगस्त 2023 तक ये ओपन था, उसी समय ये बंद हुआ है, उसके बाद से फिर से ये ओपन नहीं किया गया है। तो अगर किसी के अंदर किसी तरीका का अफवाह चल रहा है कि स्नातक 2019 और 22 में जो भी छात्राएं पास हुई थी उनका फॉर्म भरने का डेट फिर से आ गया है, तो ये गलत है, क्योंकि यहाँ डेट बता रहा है आपको। अगर आप यहाँ फिर भी ऊपर में देखेंगे ये फॉर्म भरने के पंजीकरण अनिवार्य है, यहाँ क्लिक करें तो यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से वेबसाइट एरर बता रहा है, क्योंकि ये फॉर्म भरने का जो तिथि था वो बंद हो चुका है, अभी नया फिर से ओपन नहीं हुआ है। तो जैसे ही ओपन नया होगा ऑनलाइन करने का तो हम यहाँ पे बता देंगे। उसके अलावा आप यहाँ देखेंगे ऑनलाइन आवेदन भरने के महत्वपूर्ण दिशा निर्देश, तो यहाँ पे क्लिक करके आप दिशा निर्देश को पढ़ सकते हैं। और तकनीकी समस्या के बारे में यहाँ क्लिक करके आप समस्या का समाधान यानी प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको तो स्पष्ट हो गया कि 2019 और 20 में जो भी छात्राएं पास हुई थी और उस समय वो अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कराई थी, यानी फॉर्म नहीं भरी थी, तो उनका फॉर्म भरने का डेट अभी तक नहीं आया है। तो पहला, पहला सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा और यहाँ क्लियर होता है। अब दूसरा है कि आपको जो दूसरा सवाल था कि आपका जो 2023 में पास की है, 2022 में पास की है, उसका फॉर्म भरने का डेट आया है कि नहीं। तो 2022 और 23 वाले देखेंगे तो आपको सबसे ऊपर में यहाँ मिल जाएगा मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना, इसी पेज पे मिल जाएगा मुख्यमंत्री बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना 2022। तो इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा कुछ नोटिफिकेशन जो सारी चीज़ यहाँ डिटेल्स में बताया गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ बता रहा है कि छात्राओं को सूचित किया जाता है कि अंतिम रूप देने की आखिरी तिथि जो है 5 मई 2023 है। उसके बाद ये आवेदन को स्वतः अंतिम रूप दे दिया जाएगा।
गलत भुगतान होता है तो इसका जिम्मेवार छात्र छात्राएं होंगी। उसके बाद लास्ट में आप देखेंगे ये बता रहा है जिन छात्राओं का रिजल्ट तीस नौ दो हज़ार तेईस तक प्रकाशित हुआ है और उनका पोर्टल पे रिजल्ट अपलोड है, उनके लिए पोर्टल में आवेदन शुरू हो गया है। मतलब ये जो वहाँ तक तिथि था उनका ये था। आगे आप पढ़ेंगे तो रजिस्ट्रेशन करने की आखिरी तारीख जो था इकतीस बारह दो हज़ार तेईस है, यानी आखिरी तारीख जो कब था, इकतीस दिसंबर 2023 तक था। उसके बाद से फिर से नया रजिस्ट्रेशन करने का फॉर्म यानी लिंक जारी नहीं किया गया है और वेबसाइट ओपन नहीं किया गया है। तो इस तरह से इस तरीके से ये भी कंफर्म हो गया कि जो 2022 और 2023 में जो भी छात्राएं पास की थी और यहाँ जो बताया गया है कि तीस सितंबर 2023 तक जिनका रिजल्ट प्रकाशित हो गया था और वेबसाइट पे अपलोड हो गया था, उन्हीं को ये फॉर्म भरना था और इनका जो अंतिम तिथि था इकतीस दिसंबर 2023 था। इस तरीके से ये साबित हो जाता है कि न 2019-20 में पास होने वाली छात्राओं का अभी तक कोई रिजल्ट सॉरी अभी तक नया फॉर्म भरने का तिथि आया है और नहीं जो 22-23 में पास हुई थी छात्राएं उनका भी नया फॉर्म भरने का तिथि आया है। तो इस तरीके से आपको क्लियर हो जाता है कि अभी नया फॉर्म भरने का यानी स्नातक छात्रवृत्ति के लिए जो पचास हज़ार रुपये मिलता है उनका अभी नया फॉर्म भरने का कोई भी तिथि नहीं आया है। तो आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे समझ गए होंगे और कुछ जानकारी मिला होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए मेरे चैनल पे हैं तो, क्योंकि हम हमेशा छात्रवृत्ति से संबंधित नए नए वीडियो बनाता रहता हूं और आपको नए नए जानकारी देता रहता हूं। तो मेरे यूट्यूब चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबा ले और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दे। तो अभी तक इस वीडियो में इतनी देर तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद।